दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डिली नूजटापर और दोस्तों ICC वर्ल्ड कफ दोज और उसके सेमी फाइनल मैचेज 9 जुलाई से शुरू होने वाला है यानि कि कल से ये मैचेज जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे जहां पर पहला सेमी फाइनल इं कबर निकल कर सामने आ रही है जहां पर आपको बता दें कि दो एहम खिलाडी जो है वो वर्ल्ड कफ से बाहर हो गए जहां पर कौन है वो खिलाडी बताएंगे आपको इस वीडियो में तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और वर्ल्ड कफ की मज़दार जानकार जी है दोस्तों उस्मान ख्वाजा सेमी फाइनल जैसे एहम मौके पर और एहम मैच से पहले यहाँ पर वर्ल्ड कप से बाहर हो बाहर कर दिये गए हैं जहाँ पर दोस्तों आपको बता दे कि उस्मान ख्वाजा को साउथ अफरियल किलाफ मैच में हैंस्ट्रिंग इंजरी हो ती और अब ये खबर निकल कर सामने आ रही है कि ख्वाजा जो है वो सेमी फाइनल में इंगलेंड के खिलाफ मैच से पहले फिट नहीं हो पाएंगे और ऐसे में इसलिए उनको वर्ल्ड कप से रूल्ड आउट कर दिया गया है जहाँ पर ऑस्टेलिया क्रिकेट बोर्ड न लिए बहुत बड़े जटके के जैसा है वहीं दोस्तों बात करते हैं उस दूसरे खिलाड़ी की जो की अभी वर्ल्ड कप से बाहर नहीं हुआ है लेकिन दोस्तों ये भी वर्ल्ड कप से बाहर हो सकते हैं और दोस्तों वो खिलाड़ी कोई और नहीं बलकि ऑस्टिलिया के ह आल राउंडर खिलाडी मारका स्टॉइनिस है दोस्तों स्टॉइनिस को भी साउथ अफ्रेल खिलाफ मैच में चोट लगी थी और इसी वज़े से अब स्टॉइनिस के उपर भी खत्रे के बादल मंडराने लगे हैं जहां पर दोस्तों आपको बता दे कि मारका स्टॉइनिस हमने टीम के लिए बेहदी एहम खिलाडी हैं और अच्छी गेंदवाजी भी करते हैं ऐसे में आस्ट्रिले क्रिकेट बोर्ड स्टॉइनिस के उपर 24 से 48 गंटे यानि ये एक से दो दिन में फैसला ले सकता है और दोस्तों जैसे ही कोई अपडेट यहाँ पर निकल कर आता है हम आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा देंगे तो दोस्तों आस्ट्रिले टीम को एक के बाद एक यहाँ पर सेमी फाइनल से पहले बड़े जटके लगे हैं जहां पर उस्मान ख्वाजा बाहर हो चुके हैं वर्ल्ड कप से उनके जगे मैथ्यू वेड को शामिल किया गया है तो वहीं मारकस टॉइनिस के उपर भी फैसला आना बाकी है तो दोस्तों यह थे वो दो खिलाड़ी जो की समी फाइनल से पहले बहार हो गए हैं तो दोस्तों इसे के साथ इस वीडियो में इतना ही अगर आपको हमारी दीगई यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले तैंक यू